हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Poco X5 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट अगर स्लो चलता है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए <coughs> करना क्या है। देखिए, सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है, ठीक है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आता है ये वाला, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन का इंटरनेट स्लो चलता है, ठीक है। तो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन शो हो जाता है reset wifi mobile and Bluetooth का, इस ऑप्शन को आपको टैप करना है। ये जो आप तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इस पेज में आपको इसे ओके करना है। आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में network setting have been reset. इस तरीके से फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करना है। इसके लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको SIM card and mobile network पर टैप करना है। इसके अंदर आपको अपने फोन की सिम सेलेक्ट करनी है। इसके अंदर आपको नीचे एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करना है। एक्सेस पॉइंट नेम पे टैप करेंगे तो आपका ये पेज आएगा एपीएन का। इसमें आपको नीचे रीसेट पे टैप करना है। आपको यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है रीसेट डिफॉल्ट एपीएन सेटिंग। इस तरीके से आपको ना मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम आपको करना क्या है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर ये अबाउट फोन के सामने अगर आपको ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पर टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिए, अगला काम आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। <clears throat> देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज को ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको है ना ये सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। रीसेट आप लिखेंगे ना तो थोड़ी देर में आपको नीचे ना फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन शो हो जाएगा, ठीक है। तो रीसेट लिखने के बाद आपको थोड़ा वेट करना है यहाँ पे। तो ये देखिए फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन आ गया, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करना है, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे, इससे आपके फोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।